Hi friends, मैं parvinderkhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम जिनकी वीडियो रिकमेंडेशन है उनकी आईडी है नॉट एस के एम फोर। पूरा नाम तो नहीं पता, आई थिंक उन्होंने अपना नाम कहीं मेंशन किया हो तो नहीं, नाम ही मेंशन नहीं किया। तो चलिए फ्रेंड्स, गेम बहुत ज़बरदस्त है, सन 1985 की। उन्होंने टाइपिंग मिस्टेक की, उन्होंने सन 1958 लिखा, लेकिन वो गेम 1985 की है। रशिया में गेम खेली गई थी, Mikhail Tal vs Carsten Hoi। तो चलिए, Carsten Hoi I think Romania के प्लेयर हैं, अगर मैं सही हूँ तो। नहीं, डेनिश ग्रैंड मास्टर है सर, ये बिल्कुल मैं गलत है यहाँ पर, डेनिश ग्रैंड मास्टर है कर्स्टन। ई फोर के साथ यहाँ Mikhail Tal ने शुरू किया। कर्स्टन का रिप्लाई यहाँ जी सिक्स से आया, देन हुआ D four, bishop G seven, C three, D six. Game शुरुआत तो pirc defense से नहीं हुई, तो कंसीडर खैर pirc defense की ही एक कॉम्पोजिशन में कही जाएगी इसकी। Knight F three, knight F six, bishop D three, castle दोनों साइड्स का। इसके बाद आया knight C six, bishop G five, H six, हटाओ बिशप को यहाँ से गया एच फोर स्क्वायर पर, देन हुआ नाइट एच फाइव, तो नाइट ए थ्री। फ्रेंड्स, वाइट को भी अपने नाइट को डेवलप करना खैर थोड़ी तो प्रॉब्लम होगी होगी। नाइट एफ फोर, बिशप पर अटैक बना, तो ये बिशप हटा सी टू स्क्वायर पर, देन हुआ bishop G four. Exactly knight कुछ देर के लिए पिन है, लेकिन क्या Mikhail Tal ये नाइट के पिन होने से डरते हैं? नहीं, उन्होंने क्वीन को डी टू स्क्वायर पर रखा। देखिए नाइट अनडिफेंडेड है, आप लीजिए यहाँ नाइट को, मैं क्वीन ले लूंगा, बिशप को बचाते रहना, कहाँ बचाऊंगा, बिशप पीछे जाएगा, उसके बाद कौन आगे पुश कर दूंगा, फंस जाएगा। तो मेरे ख्याल से समझ गए हो गए आप जो मैं इमेजिनरी कैलकुलेशन कर गया। लेकिन ब्लैक ने सिंपल रखा, उन्होंने जी पॉन को आगे पुश करके बिशप पर अटैक बनाया, ठीक भी है। लेकिन यहाँ उम्मीद नहीं की होगी ब्लैक ने कि यहाँ पर आएगा knight sacrifice. Knight takes G five, H takes G five, bishop takes G five. अपना एक नाइट दिया, ओपोनेंट के दो पॉन्स लिए, यानी कि एक पॉइंट Mikhail Tal डाउन हो चुके हैं। नाइट पर अटैक, नाइट हट गया जी सिक्स स्क्वायर पर, लेकिन अभी बिशप है यहाँ पर। तो पहले खेला गया एफ फोर। एफ फोर का मूव इंटरेस्टिंग है यहाँ पर मेरे ख्याल से। देखिए क्या होगा, एफ पॉन आगे पुश होगा, नाइट पर अटैक बनेगा, इतनी देर में नाइट दाएं बाएं कहीं जाएगा, फिर यहाँ एच पॉन पुश और उसके बाद बिशप को ट्रैप करने की कोशिश की जा सकती है, और जो एक्शन सॉरी नाइट सेक्रीफाइस दिया था वो जस्टिफाई हो जाएगा। लेकिन उससे पहले मूव है ब्लैक का, उन्होंने अपने एफ पॉन को आगे पुश कर दिया, बिशप पर अटैक बना। लेकिन एफ फाइव जो मैं बता ही रहा था कि ये मूव होने वाला चाहिए, होना चाहिए बल्कि। लेकिन अब अगर यहाँ से गेम आगे बढ़े तो ब्लैक के पास दो ऑप्शन, पहली ऑप्शन अपने नाइट को बचाओ, दूसरी ऑप्शन है बिशप को ले लो। तो पहले काम करते हैं, यहाँ लेते हैं F takes G five, bishop ले लेते हैं। लेकिन अगर यहाँ से गेम आगे बढ़ेगी तो इक्वल ही रहेगी गेम। क्यों? पहले तो मिल गया एक एक्स्ट्रा पॉन, जो दो पॉन्स थे एक नाइट को दे करके, तो तीसरा पॉन ये मिल गया। और अब जो नाइट दिया था उसके बदले में नाइट या बिशप, बचाओ क्या बचाओगे आप, वो आपकी मर्जी। तो यानी कि पूरे पूरे प्रॉफिट में यहाँ Mikhail Tal रहने वाले। खैर यहाँ पर ब्लैक ने, क्रिस्टन ने सॉरी कार्स्टन ने अपने ई पॉन को आगे पुश किया। ये थोड़ा सा है इंटरेस्टिंग है। तो बिशप गया एच सिक्स स्क्वायर पर, बिशप एक्शन आस्किंग है, E takes F six, और अभी फर्दर मेटल एक्सचेंज ना करके यहाँ पहले किया एच थ्री और बिशप को उसी तरीके से ट्रैप करने की फिलहाल भी कोशिश है। बिशप एच फाइव फिलहाल वर्क कर, लेकिन नहीं, रुक टेक्स एफ फाइव होता ना, फिर पॉन क्यों बढ़ाने की कोशिश थी, सीधा सीधा यही अटैक बनता, बात ही खत्म हो जाती। खैर यहाँ खेला गया एफ फोर और जो बिशप की डिफेंस लाइन थी उसे कर दिया डिस्कनेक्ट। तो एक्सचेंज करो bishop, bishop takes G seven, king takes G seven, H takes G four. और फ्रेंड्स अब ज़रा मैं कर रहा हूँ गलतियाँ, पता नहीं किस तरह से मेटल एक्सचेंज किया जाएगा। यहाँ पर चार पाँच छः, छः पॉन्स हैं ब्लैक के पास और सात पॉन्स हैं वाइट के पास। कुल मिलाकर दो रुक, हाँ एक पॉन की लीड Mikhail Tal ले गए हैं, कैसे ले गए मुझे नहीं पता। रुक एच एट के ऑप्शन को कर्स्टन चुना और अब ठीक है गेम एक पॉन की लीड के साथ है तो एक पीस और सेक्रीफाइस कर दो, rook takes F four, exchange sacrifice, knight takes F four, queen takes F four. अब ये कैसे जस्टिफाई करें? रुक एच सिक्स पॉन पर कोई इशू था नहीं, लेकिन ठीक है फर्दर आने वाले समय में होने वाला है और ब्लैक भी अपनी तैयारियां करेगा क्वीन को लाकर। खैर किंग गया एफ टू स्क्वायर पर और यहाँ इस पॉइंट पर फ्रेंड्स मेरे ख्याल से थोड़ा ब्लैक का ब्लंडर है, क्यों किया गया मुझे नहीं पता। Knight E seven safety first, अपना सेफ गेम खेलो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन नाइट ई फाइव को मैं जस्टिफाई नहीं कर पा रहा। D takes E five knight sacrifice है directly, F takes E five queen पर अटैक, क्वीन चली गई जी थ्री स्क्वायर पर। अब क्या होगा, क्वीन के जी फाइव स्क्वायर पर आने के बाद आप ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर चेक दे सकते हो, उसके बाद बिशप के साथ कोई इशू नहीं है। इनफैक्ट यहाँ Mikhail Tal ने नाइट को सी फोर स्क्वायर पर प्लेस किया, अब आप चेक भी नहीं दे पाओगे। हाँ रुक से चेक दे पाओगे बस, और तो कुछ है नहीं। रुक एफ एट चेक हुआ, किंग ई टू स्क्वायर पर चला गया। वो जो नाइट सेक्रीफाइस है वो मुझे अभी भी वाकई में समझ में नहीं आ रहा है। रुक आया एफ फोर स्क्वायर पर, एग्जैक्टली पॉन, हाँ इधर अटैक है दूसरे पॉन पर। खैर नाइट ई थ्री हो गया डिफेंस दूसरे पॉन का भी। किंग गया एफ एट स्क्वायर पर, देन हुआ रुक एफ वन, रुक एक्सचेंज आस्किंग करने चाहिए थे, किंग ई एट नहीं किए, रुक एफ थ्री कोशिश तो है Mikhail Tal की यार रुक एक्सचेंज कर ली, लेकिन रुक एच वन। फ्रेंड्स रुक के एच वन स्क्वायर पर आने के बाद आप रुक की एंट्री देख सकते हैं किस तरह से होने वाली है। किंग गया एफ टू स्क्वायर पर, देन हुआ रुक ए वन, यहाँ ए टू पॉन पर अटैक है। अगर हम यहाँ खेल रहे होते तो ए टू के बाद ओके बी टू पॉन पर भी खतरा है, तो ठीक है Mikhail Tal ने अपने बिशप को लिया बी थ्री स्क्वायर पर, देन हुआ रुक बी वन और अगले मूव में यहाँ पॉन को लेकर चेक देकर क्वीन को फंसाने की तैयारी। सिंपल है, किंग को हटा दो डी थ्री स्क्वायर पर, कीप इट सिंपल बिल्कुल। देन हुआ सी थ्री और सी थ्री होने के बाद मेरे ख्याल से डी पॉन पुश फर्दर कुछ इस तरह के शायद ये किंग को एक्सपोज करने की कोशिश करनी कर जानी चाहिए मेरे ख्याल से। देखिए अब मूव फिलहाल किसका मूव है Mikhail Tal का, तो वे यहाँ अपने नाइट को एग्रेसिव आउटपोस्ट दे सकते हैं। देखिए ये चेक आ रही है, ठीक है, यहाँ पर ये लिया जा सकता है पॉन, मान लो क्वीन टेक्स जी फोर हुआ भी तो फिर आप जस्टिफाई कर सकते हैं, नाइट टेक्स डी सिक्स चेक हो सकता है, king E three E seven square पर देन नाइट वापस आ जाएगा। खैर ये नहीं खेला गया था, यहाँ खेला गया था जी थ्री। जी थ्री का मतलब ये जो इंटरलॉकिंग है, जो सींग भिड़े हुए हैं ना आपस में, इसको सुलझाना है किसी तरह से। रुक पर अटैक है, फाइनली हटाओ कुछ ना कुछ करके।
रुक टेक्स बी टू और फ्रेंड्स यहाँ कर्स्टन ने भी चीज़ों को कॉम्प्लेक्स रखा है। उन्होंने यहाँ पर कहा है कि ठीक है आप क्वीन से लो रुक को और फिर मैं आपका फ्री रुक ले लूँगा, एक पॉन मुझे एक्स्ट्रा मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ नाइट पर भी अटैक होगा। मैंने कहा, मैं कहूँगा कि ब्लैक की ग्रिप थोड़ी इस गेम में मजबूत हो जाती है ऐसा करने के बाद। लेकिन जी टेक्स एफ फोर, आप इधर क्वीन लीजिए और मैं आपकी क्वीन लेता हूँ। इस कॉम्पोजिशन को बनाना आसान नहीं है, लेकिन Mikhail Tal है, बना लेंगे। रुक टेक्स एफ टू हुआ, एफ टेक्स जी फाइव क्वीन ली गई, देन हुआ रुक टेक्स एफ थ्री। और अब जरा बात करें रुक के सामने क्या बचा है, नाइट और बिशप। मैं सही बताऊं तो मुझे ये समझ में नहीं आएगा, पर लास्ट में ये सब कैलकुलेशन करते हुए कि किसके पास क्या बचा हुआ है, दिमाग घूम जाता है। खैर किंग ई टू बना, यहाँ पर रुक पर अटैक, रुक गया फोर स्क्वायर पर। चलिए बचाइए अब आप अपने इस पॉन को। किंग गया डी थ्री स्क्वायर पर बचाने के लिए, देन हुआ किंग एफ एट। ये थोड़ा सा गड़बड़ है किंग, हाँ उनका भी सोचना सही है कि यार इस पॉन को आगे बढ़े तो कम से कम किंग तो हो। ब्लैक की स्ट्रेंथ है कि उसके पॉन्स पूरी पूरी पॉन चेन तैयार रखी हुई है और बहुत स्ट्रॉन्ग है, पांच पॉन एक साथ कनेक्टेड है। और वहीं एक दो तीन चार पॉन आइलैंड है, पांच पॉन से चार पॉन आइलैंड है Mikhail Tal के पास। खैर लेकिन मूव फिलहाल उन्हीं का है, तो उन्होंने जी पॉन को आगे पुश कर दिया। रुक गया एफ थ्री स्क्वायर पर, ठीक है यहाँ सॉरी नाइट पिन, उससे फर्क क्या पड़ना है। बिशप एफ सेवन, देन हुआ बी फाइव, किंग आया ई टू स्क्वायर पर, दोबारा रुक पर अटैक बना, रुक गया एफ फोर स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स यहाँ तक चलिए ठीक है, आपने यहाँ किसी एक पॉन को तो गंवाना ही पड़ेगा। यहाँ वाइट ने डिसाइड किया कि वो अपने नाइट को रखेंगे एफ फाइव स्क्वायर पर और यहाँ पॉन छोड़ दिया है। अब कौन सा पॉन लिया जाए, ब्लैक यहाँ आइदर जी फोर या ई फोर, किस पॉन को ले। रुक टेक्स जी फोर दिखने में मुझे लगता है कि शायद बेटर होता, क्योंकि नाइट टेक्स डी सिक्स होता, फिर आप अच्छा पॉन पर डिफेंस भी तो हो जाता, ये भी है ठीक है, अपना एक प्रॉफिट है यहाँ पर वाइट का उससे। क्या लेकिन यहाँ रुक टेक्स ई फोर करने के चेक आई है, इंट्यूटिवली हर कोई इसी तरह से करेगा, लेकिन ऐसा करने के बाद किंग चला गया एफ थ्री स्क्वायर पर, रुक पर अटैक बना, रुक एफ फोर चेक हुआ। और friends can you believe it, this was the final move for this game, king G three. और यहाँ इस मूव के बाद फाइनली रिजाइन करना पड़ेगा Carsten Hoi को। वीडियो को पॉज करके रखें और क्यों रिजाइन किया गया जरा ये समझने की कोशिश करें। चलिए यहाँ से अगर हम इस गेम को आगे बढ़ाएं तो आपको ये नाइट पूरी गेम में एक्टिवली पार्टिसिपेट करता हुआ नजर आ जाएगा, और अदरवाइज यहाँ आपको जी पॉन पुश नजर आ रहा होगा। तो वाइट यहाँ करेगा क्या, बिशप को पीछे लेगा एक कदम, ताकि जब ये जी पॉन आगे पुश हो चेक देने के लिए या क्वीन प्रमोशन के लिए, तो बिशप कम से कम बचाया जा सके। और उसके बाद क्या इस जी पॉन को रोकना किसी भी तरह से पॉसिबल होगा ब्लैक के लिए? I don't think so. एक ही तरीका है रुक टेक्स जी फाइव का, एक्शन सेक्रीफाइस देना पड़ेगा। जी टेक्स एफ फाइव करने के बाद फिर गेम में बचेगा ही क्या, आप करो पॉन को आगे पुश, इसके लिए रोकने के लिए किंग काफ़ी है। बिशप एक कदम पीछे हटेगा और उसके बाद यहाँ पॉन्स आगे पुश होना शुरू हो जाएंगे। क्वीन प्रमोशन प्रमोशन हो चुका होगा Mikhail Tal का यहाँ पर। वेल फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी गेम थी, मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग वीडियो को लाइक शेयर और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching, bye for.